हाय दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारा Pharma login चैनल में। दोस्तों आज की video में हम जानेंगे इस ड्रॉप के बारे में। दोस्तों इसके क्या फ़ायदे हैं एंड क्या नुकसान है, किस यूज में इसको दिया जाता है पेशेंट को एंड कौन कौन सी परेशानी को दूर करता है। तो दोस्तों ये एयर वाली ड्रॉप है। दोस्तों ये कान के लिए, ओनली कान के लिए ड्रॉप आती है। दोस्तों आपके कान में जो भी परेशानी है उस परेशानी को दूर करने के लिए ड्रॉप दी जाती है। बताएंगे आके video में कौन कौन सी परेशानी में आप इस ड्रॉप का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं दोस्तों इस ड्रॉप के बारे में। दोस्तों आपको ये किस नेम से मिल जाएगी? आपको दोस्तों ये ड्रॉप Orecure के नाम से मिल जाएगी। दोस्तों आप किसी मेडिकल स्टोर पर इसी नेम से ले सकते हैं इस ड्रॉप को। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इसके साल्ट के बारे में एंड फिर इसके यूजेस के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों इसके अंदर साल्ट होता है neomycin sulphate, clotrimazole and beclomethasone dipropionate, lignocaine hydrochloride ear drop. तो दोस्तों इसके इसके अंदर काफ़ी सारे मॉलिक्यूल्स यानी कि कंपोजिशन से मिलकर बनी है दोस्तों, इंग्रेडिएंट से। एंड इसके इंग्रेडिएंट की बात करें तो दोस्तों ये कितने कितना इंग्रेडिएंट यानी कि मॉलिक्यूल्स मिलाया गया है हम आपको वो भी दिखा देते हैं और बता देते हैं। दोस्तों इसके अंदर नियोमाइसिन एंड सल्फेट मिलाया गया है 0.5% एंड साथ ही इसके अंदर बिक्लोमिथासोन है एंड डिप्रोपियोनेट और क्लोट्रिमाजोल ये दोनों अलग अलग हैं दोस्तों। डिप्रोपियोनेट मिलाया गया है 0.025%, क्लोट्रिमाजोल मिलाया गया है 1% एंड लिंगोकेन हाइड्रोक्लोराइड मिलाया गया है 2%। तो दोस्तों इन्हीं मॉलिक्यूल से मिलकर बनी है दोस्तों एंड बहुत ही अच्छी ड्रॉप है। चलिए दोस्तों और इसके यूजेस के बारे में बता देते हैं। पहले इसको ओपन करके दिखा देते हैं किस तरह की ये ड्रॉप होती है और फिर इसके यूजेस के बारे में जानेंगे, फिर इसकी डोजेस के बारे में जानेंगे। दोस्तों इस तरह की ये ड्रॉप आती है, आपको ये फाइव एम एल में मिल जाएगी ड्रॉप। बहुत ही आसानी से आप इसको आसानी से परचेस कर सकते हैं। इसके एम आर पी की बात करें तो दोस्तों आपको सेवेंटी एट रुपये की मिल जाएगी दोस्तों। एंड चलिए इसके यूजेस के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों ये antibiotic and anti fungal, anti inflammation, anti inflammatory drop है दोस्तों। एंड इन सारी परेशानी को ये दूर करती है। Antibiotic, anti fungal, anti inflammatory drop है दोस्तों। और आपके कान में इस तरह का जो भी कोई परेशानी होती है, चलिए बता देते हैं किस तरह की परेशानी होती है। क्या आपके kan mai dard होता है? क्या आपके कान में किसी तरह का पसेब आ यानी कि पस आ रहा है? क्या आपके कान में मैल है? क्या आपके कान में foda funshi hai? क्या आपके कान में खुजली रहती है यानी कि allergy है? क्या आपके कान में किसी भी तरह से कुछ भी परेशानी होती है? ये दोस्तों आपके कान में जख्म है, जख्म से पस आ रहा है, दर्द हो रहा है, इन सारी परेशानी को ये दूर करती है ड्रॉप। दोस्तों अगर आपके कान में बहुत ही दिनों से आपका कान में दर्द रहता है या दोस्तों आपका कान सफा यानी कि ठीक नहीं हो पा रहा है या फोड़ा फुंसी हो गई है उसकी वजह से ठीक नहीं हो पा रहा है, या दोस्तों आपके कान में पानी यानी कि पस आ रहा है बार बार और उससे बहुत ज़्यादा परेशान है, उससे गंदी स्मेल आती है। और दोस्तों आपने काफ़ी सारी मेडिसिन यूज़ कर ली हैं या आपने ड्रॉप ले ली हैं, अन्य ड्रॉप ले ली हैं, उनसे भी कुछ फ़ायदा नहीं हो पाया, तो दोस्तों आप इस ड्रॉप का यूज करें दोस्तों, एक बार ज़रूर करें दोस्तों। दोस्तों इन सारी परेशानी को ये दूर करती है ड्रॉप। दोस्तों बहुत ही अच्छी ड्रॉप है। एंड चलिए इसके ये तो यूजेस के बारे में बात हो गई है, चलिए इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि नुकसान के बारे में बात कर लेते हैं और फिर इसकी डोजेस के बारे में बताएंगे। दोस्तों अगर इस ड्रॉप को डालने के बाद आपको चक्कर या वॉमिटिंग या दिल मिचराता है तो दोस्तों आप इस ड्रॉप को यूज़ ना करें, अपने डॉक्टर या अपने डॉक्टर से सलाह लें या अपने डॉक्टर को दिखाकर कान को और इस ड्रॉप को दिखाकर तब इसका यूज़ करें। तो चलिए दोस्तों ये sidifect की बात हो गई एंड इसकी डोजेस की बात और कर लेते हैं। आपको खाली एयर में डालनी है, यानी कि कान के लिए ओनली आती है दोस्तों, आपको ये आँख में नहीं डालनी है, आपको ये कान में ही डालनी है। और ये कितनी ड्रॉप डालनी है दोस्तों, आपको ये दिन में दो बार डाल सकते हैं, दो दो ड्रॉप डाल सकते हैं। और आप किसी बच्चे के डाल रहे हैं, छः से सात साल के बच्चे के कान में डाल रहे हैं या सात से आठ साल के बच्चे के कान में डाल रहे हैं तो दोस्तों आप एक ड्रॉप डाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप इस यूज़ को यूज कर सकते हैं। और हमने आपको इसकी यूजेस की बात बता दी है, इसकी डोजेस की बात बता दी है, इसकी sidifect की बात भी बता दी है। तो दोस्तों यही सारी इसके ड्रॉप के बारे में इन्फॉर्मेशन है दोस्तों। आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को शेयर करें दोस्तों, लाइक करें दोस्तों। और आपको इस वीडियो से कुछ लाभ मिला है या दोस्तों आप इस ड्रॉप का यूज़ कर चुके हैं या आप करते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल पे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों, इसके क्या रिजल्ट रहे हैं, क्या आपको इस ड्रॉप ने फ़ायदा करा है, क्या नुकसान करा है, तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। एंड हमारे साथ बने रहने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you for watching video.